नमस्कार अब्दग्रे दैनी कलाई मीट 24 मैं हूं के लिए अबिरोची बुरेंदर कुमार दर्सकों आज जाजात विदान सभागे सदस जाजय अमिले डमुदर रावत्ने मीडिया से बात करते हुए आज शेत्र में हम बहुत बेहतर करने जाने उन्होंने साफ कहा कि कि दोनों सड़क का काम होगा अज सारी सड़कें निश्ची तुरुप से बनेगी सरकार के द्वारा बहुत सारी ऐसे योजनाय हैं जिसको आप बखूबी जो है सोसल मीडिया और ऐसे भी बहुत सारे योजनाओं की जानकारी देते रहते हैं तो मुफ की रूप से अभी आप जनता तक पहुंच रहा या उसके पर्यास में आप हैं देखिए पूरा दूने पूरी दुनिया और पूरा देश कुरोना के प्रभावित हैं हम लोग भी उससे अच्शूती नहीं हैं और इसलिए स्वास्त चेत्र में हम लोगों ने काम करने का फैसला लिया हमारी सरकार ने काम करने का फैसला लिया और आपको पता होगा कि बिहार सरकार ने अपने अस्तर से एक हजार Health of Center, सह Wellness Center प्रक्रिया पूरी कर ली है और हर एक विधान सभाजशेत्र में एक additional PSE इसे इतर हमने अपने विधान सभाजशेत्र और जमुई जीले में 72 Wellness Center की अस्थापना की सिकृर्टी राज़ स्वास्त मिशन जो भारत सरकार का है उसके माध्यम से दिलाई है और हम समझते हैं कि उसका भी काम जल्द ही सुरून होने वाला है इसके अलावा कोरोना से बचाव के लिए भी अनेक प्रियास हम लोगों की सरकार की द्वारा हो रहा है आपको पता होगा कि जमुई में अत्रिक्त बेट की अस्थापना की जा रही है ऑक्सिजन स्लिंडर की विव कि उसमें भी मुकमल विवस्ता करनी गुई है वेड अब आधी उवम सीजन स्लिंडर इन सारी चीजों की विवस्ता करनी गई है दवा आधी की वेवस्ता गियी है और आपको पता होगा कि पहले 8 tcr जांनचत होता था और उसका सेंपल यहां से पठना बेजा जाता था अब दिवुजए सेंग प्रात्मी स्वास के धवर में उसकी अस्थापना हो गई है, और हम समझते हैं जमूङ के आस्पास के जीलों के भी लोग उस्चेंद्र का लाव लेंगे ? कुल मिला के हम यही कह सकते हैं कि हमारी सरकार सचेत अर स्वास्थ कि छेत्र में हम बहतर काम आगे के दिनों में चरने जा रहे हैं नर्सेश ट्रेनिंग सेंटर की अस्थापना वहां पर की गई है उसका अभी कलासे से आरम बने हो जो कि भवन निर्मान हो चुपा है तो उसकी क्या बसकुष्ट दिए नर्सेश ट्रेनिंग इसको करने वाले हैं और जब सरकार उस सेंटर की शुरुगात करेगी तो इस शेत्र के अलावे पिहार के भी लोग फैदा ले सकेंगे जिए नेम तो सड़े में एक दौर में स्टार्ट जो पूर्वा परत्यासी रहे जो आपके विपक्षी रहे राजत के राजंदर यादा वो सा आरोप लगाते हैं कि मिली भगत से जो है वो जीत गया है हम हाइकोट में क्येस किये हुआ है क्या यह कुछ सचाई है या क्या सिर्फ पैसे आप तो मामला है कुछ सड़कों का हाल सर बहुत बुरा आपके गिदौर में इसरे स्टेशन जाने वाली जो सड़क जैसे कि हमारे चेत्र में हम साइट पर गए थे शिलानास तो मानिये मुख्यमंत्री जी ने कर दिया है अगर जर्वत पड़ेगा तो हम लोग कारजार रमुख करेंगे लोग करते हैं लेकिन उन सारे पूलों का काम सुरू हो गया है और वह सभी पूल इंटिरियर चेत्र में आपको कि बातें आती थी प्रसासन के द्वारा वहां आवागमन का कोई साधन नहीं था तो उस फेत्र वह भी आवागमन के लिए एकदम सर्वल बना दिया गया है और वहां भी लोग आप किसी समय जा सकेंगे आ सकेंगे उस अंदर में इन पूलों की महत्ता थी अजिक राजनिति को कुछ नहीं काना चाहिए उनका अंधरूनी मामला है और हम लोग तो सरकार में हम लोग अपना काम कर रहे हैं विपक्ष अपना काम करें लेकिन सुद्ध रूप से वहार जेडी का अंत्रीक मामला है उसमेर हम लोग कमेंट ने कर दो शेवा सड़क सेबा तरब जाने वाल सब्सक्राइब करें किया में कहां तक क्या हुआ है यार ठीक है सब्सक्राइब